Hello friends, कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके एग्जाम फॉर्म के बारे में। जैसा कि आप जानते हैं कि आपके जो जून 2023 एग्जाम के लिए एग्जाम फॉर्म है उसकी आज Last Date है। जैसा कि यहाँ पर लिखा हुआ है 6 मार्च से लेकर 5 अप्रैल तक आपके जो एग्जाम फॉर्म है वो भरे जाने थे, क्योंकि इस बार IGNOU ने आपके जो एग्जाम फॉर्म है वो मार्च मंथ में ही रिलीज कर दिए थे, यानी कि आपका जो एग्जाम फॉर्म है इस बार काफी पहले रिलीज कर दिया गया था। ऐसे में स्टूडेंट्स का कहना है कि जो एग्जाम फॉर्म की Last Date है वो 5 अप्रैल के बाद आगे एक्सटेंड की जाएगी या नहीं की जाएगी, क्योंकि यहाँ पर दिखा रहा है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि 5 अप्रैल तक आपकी without late fees exam form भरा जाएगा, पर 5 अप्रैल के बाद कोई भी स्टूडेंट्स एग्जाम फॉर्म भरता है तो यहाँ पर 6 अप्रैल से लेके 25 अप्रैल तक स्टूडेंट्स को एक और मौका दिया जाएगा एग्जाम फॉर्म भरने का, पर आपको उसके लिए पाँच सौ रुपये लेट फाइन प्लस आपको जो भी सब्जेक्ट है दो सौ रुपये पर सब्जेक्ट के हिसाब से आपको फीस देनी होगी, यानी कि पाँच सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा फाइन देना होगा। और इसके बाद 26 अप्रैल के बाद एक और मौका दिया जाएगा आपको एग्जाम फॉर्म भरने का। 26 अप्रैल के बाद भी आप एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं, पर यहाँ पर आपसे ग्यारह सौ रुपये late fine plus exam fees ली जाएगी। तो यहाँ पर ऐसे आप अपना एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं। पर स्टूडेंट्स का कहना है कि एग्जाम फॉर्म की जो Last Date है वो without late fees आगे एक्सटेंड की जाएगी 5 अप्रैल के बाद या नहीं। तो आपके एग्जाम फॉर्म की Last Date अब आगे एक्सटेंड नहीं की जाएगी, क्योंकि IGNOU ने पहले से ही आपको यहाँ पर बता दिया है कि आपकी जो Last Date है वो इतने से इतने दिन तक के लिए है और इसके बाद आपको लेट फाइन देना होगा, क्योंकि पहले अगर ऐसा ना होता तो यहाँ पर आपको आपके लिए Last Date extend की जा सकती थी, पर इस बार जो आपका एग्जाम फॉर्म है वो काफी पहले रिलीज कर दिया है और साथ के साथ आपको कुछ इंस्ट्रक्शंस भी दे दिए गए हैं कि अब 6 से 25 अप्रैल तक भी और 25 अप्रैल के बाद 26 अप्रैल के बाद भी आप अपना एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं ग्यारह सौ रुपये लेट फाइन के साथ, और 6 अप्रैल से 25 अप्रैल तक भी आप एग्जाम फॉर्म भर सकते हैं पाँच सौ रुपये लेट फाइन के साथ। तो अगर यहाँ पर ये इंस्ट्रक्शंस ना दिए होते तो आपकी Last Date बढ़ सकती थी, पर यहाँ से पर यहाँ पर IGNOU ने पहले से ये सारी चीजें डिसाइड कर दी थी कि आपकी जो Last Date है वो यहाँ पर कितने से कितने दिन तक रहेगी। इसलिए अगर आप एग्जाम फॉर्म भरने जा रहे हैं तो 5 अप्रैल तक का समय था आपके पास। जो भी स्टूडेंट्स 5 अप्रैल के बाद अपना एग्जाम फॉर्म भरेंगे तो आपको लेट फाइन देना होगा। पर आपसे रिक्वेस्ट है, आप अपना एग्जाम फॉर्म जैसे भी भर रहे हैं आप टाइम से अपना एग्जाम फॉर्म भर दें, जिससे कि आगे इसके बाद और भी प्रॉब्लम आपको फेस ना करनी पड़े, क्योंकि अगर आप एग्जाम फॉर्म नहीं भरते हैं तो आप एग्जाम नहीं दे पाएंगे, जिससे कि आपकी डिग्री भी लेट कंप्लीट हो सकती है। इसलिए आप टाइम से अपनी सारी चीज़ें कंप्लीट कर लें। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपके जो एग्जाम फॉर्म की Last Date है वो आगे एक्सटेंड नहीं की जाएगी, क्योंकि आपकी जो लेट फाइन है वो पाँच सौ रुपये लगेगा अगर आप 6 अप्रैल से 25 अप्रैल के बीच में अपना एग्जाम फॉर्म भरते हैं। और इसके बाद भी आपको मौका दिया जाएगा, पर इसके बाद अगर आप 26 अप्रैल के बाद अपना एग्जाम फॉर्म भरेंगे तो ग्यारह सौ रुपये आपसे लेट फाइन लिया जाएगा। इसलिए जो भी स्टूडेंट एग्जाम फॉर्म भर चुके हैं उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, पर जो स्टूडेंट्स एग्जाम फॉर्म नहीं भर पाए हैं तो आपको लेट फाइन देना होगा। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपको एग्जाम फॉर्म भरना नहीं आता है तो आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। धन्यवाद।